हाँ तो भाईयो मोदी जी आज आज आंको बहुत हसी मजा की कहानी सुनाएंगे आपको कहानी सुनने में बहुत मजा आएगा और आपको कहानी से कुछ सिभने को भी मिलेगा अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो लाइक जरू करना तो चलिए दोस्तों मोदी जी कहानी सुरू करते हैं मुझे दे दो, मैं सहर जा रहा हूँ पैसे कमाने के लिए, मैं पैसे के बदले में अपनी तराजू आपके पास ग्रिवी रख देता हूँ, मैं जैसे ही सहर से बापस आऊँगा, तो मैं अपनी तराजू आपसे ले लूँगा, तो घासी राम ने कहा कि ठीक है भाईया, मैं तुमको पैसे दे लेता हूँ, फिर घंसयाम उन पैसों को लेकर सहर चला गया, घंसयाम ने सहर में जीत और महनत की और अच्छी खासी कमाई की, इसके बाद दो, तिन महीनों के बाद घंसयाम अपने घर लोटा, घंसयाम ने सहर से जो भी पैसे कमा कर लाया था, उन पैसों से बहर फिर से गाव में अपना बैपार चालू करना चाहता था फिर बहर अपने दोस्त घासिराम के पास गया और अपना हाल चाल बताया फिर घंसियाम ने घासिराम से कहा कि भाया मैंने तुम्हारे पास मेरी तराजू गिल भी रखकर गया था वह मुझे वापस दे दो और पैसे ले लो तो घासी राम ने निराश होकर कहा कि मित्र में कभी भी तुम से जूट नहीं बोलूँगा जब तुम तराजु मेरे पास रखकर गए थे तो मैंने तुम्हारी तराजु को अपनी कीमती वस्तु समझ कर कपड़े में बांखर अलवारी के उपर रख दिया था प तराजु को चुहें खा जाएंगे तो मैं तराजु को बड़े से लोहे के संदुक में रख देता मेरे को तुम्हारी तराजु को बड़ा अपसोस हो रहा है तो घंसियाम समझ गया कि उसका दोस्त उससे जूज बोल रहा है पर घंसियाम ने मुस्कुरा कर कहा कि कोई बात नहीं दोस्त ये सब तो चुहों की मर्जी फिर घंसियाम ने कहा कि भईया मैंने सहर से तुम्हारे लिए मिठाई लेकर आया हूँ पर मैं घर पर ही भूल कर आ गया हूँ तो तुम्हारे बेटे को मेरे साथ भेज़ दो मैं मिठाई देकर तुम्हारे लड़के को बापस फिर घंसियाम और घंसियाम का बेटा घंसियाम के घर आ गए इधर घंसियाम अपने बेटे का इंतजार कर रहा था कि बेटा मिठाई लेकर आएगा तो मिठाई घा कर मुँँ मिठा करूँगा पर सुबर से साम हो गई घासिराम का बेटा घर नहीं आया तो घासिराम घंसियाम के घर पहुचा और घंसियाम से कहा कि दोस्त मेरा बेटा अभी तर्ग घर नहीं पहुचा कहा है मेरा बेटा तो घंसियाम ने उदास मन से कहा क्या बताऊं दोस्त हम दोनों घर आ रहे थे तो तुम्हारे बेटे को एक चिरिया उड़ा ले गई मैं चिरिया को पकरने ही वारा था पर आकास में उर गई इधर घंसियाम को घुस्सा आ गई और जोर से बोला दोस्त मजाक मत करो मेरा बेटा मुझे वापस कर दो वरना अच्छा नहीं होगा घंसियाम ने मुश्कुरा कर कहा कि भईया सब चिरिया की मर्जी फिर घंसियाम ने कहा कि मैं तुम्हारी सिकायत राजा साहब से करूँगा और तुमको सजा दिलवा कर रहूँगा फिर घासी राम ने राजा साहब से सिकायत की तो राजा साहब के मंतियों ने गंसियाम को पकर कर दरवार में पेस किया फिर राजा साहब ने उन दोनों की अपनी अपनी बास सुनी तो राजा साहब भी अश्चर चकित रह गया और सोचने लगा कि चिरियां भी रर्क्य को मैं अभी दूद का दूद और पानी का पानी कर देता हूं। फिर मंत्रियों ने सिफायों से कहकर 20-25 चुहें बुलवाए और एक लोहे की तराजु बुलवाई और एक पिंजरा भी बुलवा लिया। फिर मंत्रियों ने पिंजरे में तराजु और चुहें को बंद कर या नहीं अगर तराजू का थोड़ा सा भी चुकड़ा खा जाएंगे चुहे तो घासी राम सही बोल रहा है सुभै से साम हो गई पर चुहें तराजू को खा नहीं पाए तो मंत्री ने राया साब से कहा कि महाराज घासी राम जूज बोल रहा है इसको दस साल जेल में रखा जाए तो घासी राम ने कहा कि महराज मेरे से गलती हो गई मैं अपने मित्र की तराजू को देना नहीं चाहता था इसलिए मैंने अपने मित्र से जूर बोल दिया पर मैं अभी घंसियाम की तराजू राकर देता हूं फिर धासी राम ने घंसयाम की तराजू वापस दे दी और घंसयाम ने भी उसका बेटा वापस दे दिया फिर राजा ने उन दोनों को छोड़ दिया तो भाईया दोस्ती में दरा या धोका आदमी लालच के चक्कर में करता है मोद्री जी बहुत ही बढ़िया कहानी थी सुनकर मज़ा आ गया और भाईयो आपको कैसी लगी मोद्री जी की कहानी अच्छी लगी हो तो प्रिस वीडियो को लाइको चैनल को सस्क्राइब करे भोले नाज सब के साथ